Hello friends, welcome back to my channel. और आज की इस video में मैं अनबॉक्सिंग एंड डिटेल शेयर करने जा रहा हूँ CP plus कंपनी के easy cam 360 degree portable camera का। ये 2 मेगापिक्सल का पोर्टेबल फुल एचडी कैमरा है और इसका मॉडल है e21a। ये गूगल असिस्टेंट एंड एलेक्सा के साथ भी वर्क करता है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो kindly subscribe to my channel, like and share this video. तो चलिए शुरू करते हैं इस video को और जानते हैं एक नए कैमरा के मॉडल के बारे में। सबसे पहले देख लेते हैं इसके बॉक्स पे प्रोवाइड की गई डिटेल्स को। बॉक्स के फ्रंट में आप देख सकते हैं इसकी मॉडल प्रोवाइड की गई है और इजी कैम सीरीज़ का ये कैमरा है। ये कैमरा कुछ इस तरह का दिखता है और नीचे आप देख सकते हैं works with okay Google and it also works with Alexa. यहाँ पे देखी जा सकती है इसकी features, full H D video and WiFi से इसे कनेक्ट कर सकते हैं। व्यू एंड टॉक, 360 डिग्री की व्यूइंग एंगल आपको मिलती है एंड मोशन अलर्ट भी दिया गया है। इजी टू इंस्टॉल है and plug and play device है। Home on your phone security camera. यहाँ पे देख सकते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस। 2 मेगापिक्सल का पीटी कैमरा है, 15 मीटर की रेंज हमें मिलती है। सीरियल नंबर एंड इसकी अदर डिटेल्स आप देख सकते हैं। इसकी एमआरपी है 5000 रुपीज़ और इसकी रिटेल प्राइस वेरी करती है डिपेंडिंग ऑन रिटेलर्स स्कीम। मैं बेस्ट प्राइस का बाय लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा और आप इस कैमरा को ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। आइए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इस प्रोडक्ट को क्लोजली। अनबॉक्सिंग कंप्लीट हो चुकी है और ये वो सारी यूनिट्स जो हमें अनबॉक्सिंग के बाद मिलती है। सबसे पहले आप देख सकते हैं एडाप्टर का केबल दिया गया है और ये इसका एडाप्टर। इसे कंटिन्यूसली पावर सप्लाई की ज़रूरत होती है और इसमें कोई भी बैटरी इंस्टॉल्ड नहीं है। और यह है इसका वॉल माउंट किट, आप इसे माउंट करके भी यूज़ कर सकते हैं। और यह है इसका user manual, quick start guide. इसकी मदद से आप इसे कम्प्लीटली इंस्टॉल कर पाएंगे और इस प्रोडक्ट की डिटेल्स को जान पाएंगे। मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि इसे कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे यूज़ करना है। और ये है CP plus का 2 megapixel security camera E21A का फर्स्ट इंप्रेशन। साइड व्यू देख सकते हैं। माइक एंड स्पीकर इनबिल्ट है, टू वे टॉकिंग में यूज़ होती है।
ओवरऑल इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे अच्छी दिख रही है और अगर आप पोर्टेबल सिक्योरिटी कैमरा परचेज़ करना चाहते हैं तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। और यहाँ पे आप इसके लेंस को क्लोजली देख सकते हैं। इसके फिल्म को हटाना होता है फर्स्ट यूज़ से पहले कुछ इस तरह से। और उसके नीचे आप देख सकते हैं कुछ पोर्ट्स दी गई है, पावर पोर्ट्स है, पावर केबल की पोर्ट एंड रीसेट बटन दिया गया और साथ में लैन की पोर्ट दी गई है। और बैक साइड में वॉल माउंट की ब्रैकेट आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेमोरी कार्ड का स्लॉट है, इसमें कोई इनबिल्ट स्टोरेज नहीं होती है, इसलिए एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड हमें इंस्टॉल करना होता है। मैं इसे पावर केबल से कनेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद ये इनिशियलाइज होगी।
Camera is starting now. Please wait.
ये इनिशियलाइजेशन के टाइम पे कुछ इस तरह से रोटेट करती है।
Waiting for Wi-Fi connection.
तो फ्रेंड्स, ये थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने बताया CP plus कंपनी के 2 मेगापिक्सल ezykam E21A के बारे में और इसकी कंप्लीट डिटेल्स और इंस्टॉलेशन के बारे में मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। I hope कि वीडियो को पसंद आई होगी और जानकारी मिली होगी एक नए कैमरा के बारे में। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। किसी भी क्लैरिफिकेशन के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा उस कमेंट के ऊपर जल्द से जल्द रिप्लाई करूँ। So thank you so much guys for watching this video, thank you so much.